नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Kriti Singh और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel law easy notes. Law को समझना हो गया है इजी। दोस्तों, यहाँ पर हम आपको law को आसान भाषा में समझाने का प्रयास करते हैं। दोस्तों, टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे भी आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे न्यायिक पृथक्करण की। दोस्तों, न्यायिक पृथक्करण एक कानूनी डिक्री है जो एक अदालत द्वारा पति और पत्नी को अलग अलग रहने का आदेश देने या उनकी शादी को भंग किए बिना उनके वैवाहिक संबंधों को समाप्त करने का आदेश देने के लिए पारित की जाती है। दोस्तों, न्यायिक पृथक्करण के आदेश के बाद पति और पत्नी एक साथ रहने या शारीरिक संबंध बनाने के लिए बाध्य नहीं होते हैं और उनके बीच सभी बुनियादी वैवाहिक दायित्वों को निलंबित कर दिया जाता है। वे सहमति से एक दूसरे से अलग हो जाते हैं ताकि उन्हें अपने वैवाहिक संबंधों का आत्मनिरीक्षण करने का समय मिल सके। न्यायिक पृथक्करण का समझौता आमतौर पर पति और पत्नी के बीच तलाक या सुलह का परिणाम होता है। पृथक्करण की यह अवधि उनकी शादी की समीक्षा करने के लिए एक समय के रूप में कार्य करती है और यदि वे अपनी शादी से खुश नहीं हैं तो वे तलाक के समझौते के साथ इसे समाप्त कर सकते हैं। दोस्तों, न्यायिक पृथक्करण होने के बाद उनका विवाह समाप्त नहीं होता है, इसलिए पति पत्नी पुनर्विवाह करने के लिए स्वतंत्र नहीं होते हैं। यदि वे पुनर्विवाह करते हैं तो उन्हें द्विविवाह के अपराध के लिए दोषी ठहराया जा सकता है और उन्हें भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ चौरानवे के तहत सात साल की सजा और जुर्माना हो सकता है। यदि पृथक्करण समझौते के दौरान पति पत्नी में से किसी एक की मृत्यु हो जाती है तो दूसरे पति या पत्नी को उसकी संपत्ति विरासत में मिलती है। वैध न्यायिक पृथक्करण के लिए एक और शर्त यह है कि पक्षों के बीच विवाह भी वैध होना चाहिए। शून्य विवाह में पृथक्करण का समझौता नहीं हो सकता है। हिंदू विवाह अधिनियम 1955 की धारा 10 में न्यायिक पृथक्करण के बारे में बताया गया है और विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौवन की धारा 23 में में उस स्थिति के बारे में बताया गया है जिनके आधारों पर पति या पत्नी न्यायिक पृथक्करण की डिक्री की मांग कर सकते हैं। जिनमें से कुछ आधार इस प्रकार हैं। दोस्तों, पहला आधार है व्यभिचारी। दोस्तों, व्यभिचारी का मतलब होता है कि पति या पत्नी में से कोई भी व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति के साथ संबंध बनाता है। दोस्तों, दूसरा आधार है क्रूरता। क्रूरता का अर्थ वही नहीं होता है जो आम आदमी अपनी भाषा में समझता है। कानूनी क्रूरता का एक अलग ही अर्थ होता है। सर्वोच्च न्यायालय ने एक केस में विवाह के संदर्भ में क्रूरता शब्द को परिभाषित करने का प्रयास किया है।
सर्वोच्च न्यायालय ने माना है कि एक कार्य क्रूर होगा यदि उसका उद्देश्य दूसरे पक्ष को पीड़ा देना है। इसमें पति पत्नी के मन में यह आशंका पैदा नहीं हो सकती है कि दूसरे पति पत्नी के साथ रहना हानिकारक है। दोस्तों, तीसरा आधार है परित्याग। जब पति पत्नी शादी के दो सालों के भीतर एक दूसरे का परित्याग कर देते हैं तो इसे न्यायिक पृथक्करण का आधार बनाया जा सकता है। इसका अर्थ यह होता है कि एक पक्ष द्वारा बिना किसी उचित कारण और दूसरे पक्ष की सहमति के बिना वैवाहिक दायित्वों का पूर्णतः खंडन कर दिया गया हो। दोस्तों, यह तीन प्रकार के होते हैं: वास्तविक परित्याग, रचनात्मक परित्याग और जानबूझकर उपेक्षा करना। पहला है वास्तविक परित्याग। जब पति पत्नी में से कोई भी वास्तव में अपने किसी भी कार्य के माध्यम से दूसरे पक्ष को छोड़ देता है। उदाहरण के लिए मीना बनाम लक्ष्मण उन्नीस सौ उनसठ के मामले में पत्नी अपने पति को बताए बिना अपने माता पिता के घर चली गई और वापसी का झूठा वादा किया, लेकिन दो साल की अवधि तक वापस नहीं आई। मुंबई उच्च न्यायालय ने इसे परित्याग माना और न्यायिक पृथक्करण का आदेश दिया। दूसरा होता है रचनात्मक परित्याग। जब पति पत्नी में से कोई ऐसा वातावरण बनाता है जो दूसरे पक्ष को छोड़ जाने के लिए मजबूर करता है तो इसे उस पक्ष द्वारा रचनात्मक परित्याग कहा जाता है जो ऐसा करने के लिए मजबूर होता है। उदाहरण के लिए पति को अपनी पत्नी में कोई दिलचस्पी नहीं है और उसके प्रति उसका व्यवहार शादी की शुरुआत से ही कठोर है, जिसके कारण पत्नी को बहुत शारीरिक, मानसिक पीड़ाएँ झेलनी पड़ी और वह एक तलाक की याचिका दर्ज करने के लिए मजबूर हो गई। इसे पति के द्वारा रचनात्मक परित्याग माना जाएगा। तीसरा होता है जानबूझकर उपेक्षा करना। जब पति या पत्नी में से कोई भी शारीरिक रूप से त्याग किए बिना जानबूझकर दूसरे पक्ष की उपेक्षा करता है तो यह जानबूझकर उपेक्षा है। इसमें सहवास से इनकार। दोस्तों, यहाँ सहवास का मतलब संबंध से होता है और विभिन्न अन्य वैवाहिक कर्तव्यों की उपेक्षा करना शामिल है। दोस्तों, चौथा आधार है धर्मांतरण का। जब पति या पत्नी में से कोई एक दूसरे धर्म में परिवर्तित हो जाता है और हिंदू धर्म नहीं रहता है तो दूसरा पक्ष न्यायिक पृथक्करण के लिए अपील कर सकता है। दोस्तों, एक मामला हुआ था उन्नीस सौ तिरासी में, जिसमें पति ने इस्लाम धर्म अपना लिया था और विवाह के विघटन के लिए याचिका दायर की थी। सवाल यह था कि क्या हिंदू धर्म का धर्म त्यागी हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के तहत विवाह के विघटन के लिए दायर कर सकता है। न्यायालय ने कहा कि वह एक याचिका दायर कर सकता है क्योंकि धर्म परिवर्तन से विवाह समाप्त नहीं होता है, बल्कि यह विवाह समाप्त करने के एक आधार के रूप में कार्य करता है। हालाँकि अदालत ने यह भी कहा था कि पक्ष उस स्थिति का लाभ लेने का हकदार नहीं है जिसके कारण दूसरा पति या पत्नी को नुकसान हुआ हो।
दोस्तों, पांचवा आधार है अस्वस्थ मन या मानसिक विकार। यदि पति या पत्नी में से कोई एक अस्वस्थ मन का है या किसी मानसिक बीमारी या विकार से पीड़ित है जो प्रकृति में लाइलाज है और किसी अन्य पक्ष के लिए ऐसी स्थिति में पति या पत्नी के साथ रहना मुश्किल है तो पक्ष न्यायिक पृथक्करण के लिए अपील कर सकता है। दोस्तों, एक मामला हुआ था उन्नीस सौ अड़सठ में, जिसमें पति ने अपनी पत्नी के अस्वस्थ मन के आधार पर शादी को ख़त्म करने की मांग की थी और यह तर्क दिया था कि शादी वाले दिन से वह एक बीमारी से पीड़ित थी। न्यायालय ने याचिका की अनुमति नहीं दी क्योंकि शादी की तीन साल बाद उसने यह अपील की थी और जो सबूत दिए थे वो भी संतोषजनक नहीं थे। दोस्तों, न्यायिक पृथक्करण का पांचवा आधार है त्याग। त्याग का अर्थ है कि किसी व्यक्ति ने आध्यात्मिक जीवन जीने का फैसला कर लिया और पूरी दुनिया और सभी भौतिक सुखों को त्याग दिया। यह उन आधारों में से एक है जिस पर विवाह का पक्ष न्यायिक पृथक्करण के लिए प्रार्थना कर सकता है। और दोस्तों, छठा आधार है ज़िंदा ना होने का अनुमान। जब पति या पत्नी में से कोई भी सात साल से अधिक समय के लिए लापता हो गया हो और उसके जीवित रहने के बारे में कोई जानकारी नहीं हो और ना ही उसके परिवार या दोस्तों में उसकी उपस्थिति के बारे में पता हो, तो यह माना जाता है कि पति या पत्नी की मृत्यु हो गई है और अन्य पति या पत्नी इस आधार पर न्यायिक पृथक्करण के लिए प्रार्थना कर सकता है। दोस्तों, न्यायिक पृथक्करण का सातवां आधार है द्विविवाह। इसका मतलब यह है कि जब एक व्यक्ति पहले से ही कानूनी रूप से किसी और के साथ विवाहित है और अधिनियम के लागू होने से पहले पति दूसरी महिला से पुनर्विवाह करता है, भले ही उसकी पत्नी जीवित हो, तो पत्नी पति से न्यायिक पृथक्करण के लिए याचिका दायर कर सकती है। और दोस्तों, इसका आठवां आधार है बलात्कार का दोषी होना। अगर पति शादी के बाद बलात्कार करता है या उसका दोषी पाया जाता है तो पत्नी इस आधार पर न्यायिक पृथक्करण के लिए याचिका दायर कर सकती है। दोस्तों, न्यायिक पृथक्करण का एक आधार यह भी है कि यदि लड़की के पंद्रह वर्ष की आयु प्राप्त होने से पहले विवाह कर दिया गया हो और उसने पंद्रह वर्ष की आयु प्राप्त करने के बाद लेकिन अठारह वर्ष की आयु प्राप्त करने से पहले विवाह को अस्वीकार कर दिया हो तो पत्नी न्यायिक पृथक्करण के लिए याचिका दायर कर सकती है। यह आधार नाबालिग लड़कियों, विशेषकर पिछड़े समुदायों की लड़कियों जिनकी शादी उनकी इच्छा के विरुद्ध की गई हो, को राहत प्रदान करने के लिए एक बड़ी भूमिका निभाता है। दोस्तों, न्यायिक पृथक्करण का परिणाम यह होता है कि न्यायिक पृथक्करण के समझौते के बाद पति और पत्नी अब एक साथ रहने के लिए बाध्य नहीं होते हैं, लेकिन उनके जो कानूनी अधिकार होते हैं वह अपरिवर्तित रहते हैं। भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा तीन सौ छिहत्तर बी तलाकशुदा पत्नी को यह कहकर कानूनी राहत प्रदान करती है कि यदि न्यायिक पृथक्करण के आदेश के बाद पति ने उसकी सहमति के बिना उसके साथ संबंध स्थापित किया है तो वह सजा के लिए उत्तरदायी होगा। इस तरह के अपराध के लिए सजा कम से कम दो साल की होगी, जिसे सात साल तक बढ़ाया जा सकता है। इसके अलावा न्यायिक पृथक्करण की अवधि के दौरान पति पत्नी को पुनर्विवाह से रोक दिया जाता है। दोस्तों, एक केस हुआ था 1975 में नरसिम्हा रेड्डी बनाम बसम्मा के इस मामले में यह बताया गया था कि यदि तलाक से पहले कोई भी पति या पत्नी पृथक्करण की इस अवधि के दौरान विवाह करते हैं तो द्विविवाह के, के दोषी होते हैं। न्यायिक पृथक्करण के बाद पति पत्नी पहले की तरह ही संपत्ति के अधिकार के हकदार होते हैं। दोस्तों, यह थी न्यायिक पृथक्करण से संबंधित जानकारी। I hope दोस्तों कि आपको यह जानकारी समझ में आई होगी और आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी ही वीडियो को देखने के लिए और लॉ को आसान भाषा में समझने के लिए आप हमारे YouTube channel law easy notes को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएँ कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।